पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में तीन साधुओं की पिटाई का मामला सामने आया है। भीड़ ने उनकी गाड़ी में तोड़फोड़ की और गाड़ी को यहां पलट भी दिया गया। दरअसल तीनों साधु उत्तर प्रदेश के बताए जा रहे हैं और मकर संक्रांति के लिए गंगा सागर जा रहे थे। बताया जा रहा है कि यह घटना 11 जनवरी को हुई। भाजपा ने हमले का आरोप टीएमसी पर लगाया है। बीजेपी ने घटना का वीडियो शेयर करते हुए लिखा है कि क्या बंगाल में हिंदू होना गुनाह हो गया है? ममता बनर्जी घटना पर चुप क्यों है? उन्हें शर्म आनी चाहिए। इसके लिए आप जिम्मेदार हैं। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में जो घटना हुई है उसको लेकर बीजेपी ने टीएमसी पर निशाना साधा है। भाजपा प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने घटना को पालघर पार्ट टू करार दिया है। उन्होंने कहा कि टीएमसी के गुंडों ने साधुओं को बुरी तरह पीटा है। पालघर की घटना महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के कार्यकाल में सामने आई थी। पालघर पार्ट टू ममता बनर्जी के कार्यकाल में हुआ है। क्या ये हिंदुओं के खिलाफ क्राइम नहीं है? इसके साथ ही शहजाद पूनावाला ने एक्स पर लिखा कि अगर बंगाल में साधु संतों को पीटा जा रहा है तो यहाँ कानून व्यवस्था की स्थिति कैसी है? बंगाल के हालात चौंकाने वाले हैं। आइए आपको बताते हैं कि यह मामला है क्या। दरअसल पुरुलिया के एसपी अभिजीत बनर्जी ने इस संबंध में जानकारी देते हुए बताया कि तीन साधु किराए की एक बोलेरो से जा रहे थे। गौरांगडी के पास तीन लड़कियां पास के काली मंदिर में पूजा करने के लिए जा रही थीं। साधुओं की गाड़ी इनके पास जाकर रुकी और उनसे कुछ पूछा। भाषा की वजह से कुछ गलतफहमी हुई और लड़कियों को लगा कि साधु उनका पीछा कर रहे हैं और वो लड़कियां वहां से चिल्लाते हुए भाग गई। बनर्जी ने बताया कि इसके बाद स्थानीय लोग साधुओं के पास पहुंचे और उनके पास से एक एक मंदिर ले गए। आपको बता दें कि भीड़ ने यहां पर साधुओं को बुरी तरह पीटा भी, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। उनकी गाड़ी तोड़ दी गई। पुलिस यहां पर मौजूद थी, जिस कारण से बताया जा रहा है कि साधुओं की जान बचाई जा सकी, क्योंकि भीड़ जो है वो काफी ज्यादा उग्र होती हुई नजर आ रही थी। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले पर पश्चिम बंगाल बीजेपी ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर निशाना साधा है। भाजपा आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय ने ट्विटर पर लिखा कि पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में पालघर जैसी लिंचिंग घटना हुई है। मकर संक्रांति के लिए गंगा सागर जा रहे साधुओं को सत्तारूढ़ टीएमसी से जुड़े लोगों ने निर्वस्त्र करके पीटा। अमित मालवीय ने एक्स पर यह भी लिखा कि ममता बनर्जी के शासन में शाहजहां शेख को सरकारी संरक्षण मिलता है और साधुओं की हत्या की जा रही है। पश्चिम बंगाल में हिंदू होना क्राइम बन गया है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले के सामने आने के बाद बीजेपी ने जमकर टीएमसी सरकार पर निशाना साधा है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें लोग प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं और पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी सरकार पर सवाल भी खड़े कर रहे हैं कि आखिर पश्चिम बंगाल में ऐसा क्यों हुआ। आपकी इस बारे में क्या राय है? आप हमें इस वीडियो के comment सेक्शन में comment कर जरूर बताएं और देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए South Block Digital. नमस्कार।